हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तुलिका और cookwithtulika में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूं जो कि मेरे बच्चों की तो है ही फेवरेट, आपके बच्चों के भी ये फेवरेट बन जाएंगे। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप आटा लिया है, एक चम्मच मैंने बेकिंग पाउडर लिया है और आधा चम्मच मैंने इसमें बेकिंग सोडा लिया है। स्वादानुसार नमक ऐड किया है और डेढ़ चम्मच मैंने इसमें चीनी ऐड किया है। उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लगभग एक कप छाछ, या आपके पास खट्टी दही है तो आप उसको भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और फिर मैंने इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा तेल लगाकर आटा को हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तो मैं बता दूं कि आज मैं बना रही हूँ Shawarma. ये मेरे बच्चों का बहुत ही फेवरेट है। अब सबसे पहले मैं बना रही हूँ वाइट सॉस। वाइट सॉस बनाने के लिए लिया है मैंने एक कप दही, चार पाँच कलियाँ लहसुन की और थोड़ी सी चीनी, और इसको मैंने बिल्कुल महीन से पीस लिया है। इसमें लहसुन का टुकड़ा नहीं रहना चाहिए। अब मैंने यहाँ पर आधा कप मायो डाला है। उसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ chilli flakes, oregano, black pepper और फिर थोड़ा सा इसमें मैं डालूँगी ऑलिव ऑयल। इन सबको अब हमें कर देना है अच्छी तरह से मिक्स और हमारा ये वाइट सॉस बनकर हो गया है तैयार। तो इसमें हमें वाइट सॉस, रेड सॉस और फिर थोड़ा सा हमस चाहिए होता है। तो अब मैं बना रही हूँ हमस। तो हमस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप बॉयल चिकपी। उसी के साथ मैंने इसमें डाला है चार पाँच कलियाँ लहसुन की और एक बड़े चम्मच इसमें वाइट तिल और आधा मैंने नींबू का रस इसमें निचोड़ दिया है। और इसी के साथ मैंने इसमें डाला है एक चम्मच ऑलिव ऑयल, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच चीनी। तो ये मेरा हमस बनकर तैयार है और हमस को ना हमें बिल्कुल महीन पीसना है। तो अब इसे मैंने थोड़े से लाल मिर्च से इस तरह से गार्निशिंग कर दिया है। उसके ऊपर डाला है थोड़ा सा चना, बॉयल चना है ये, और ये टेस्टी सा हमस बनकर तैयार है। अब इसमें डालने के लिए मैं बना रही हूँ अचार। तो ये खट्टी अचार बनाने के लिए हम सबसे पहले पानी लेंगे। पानी जब उबल जाएगा तो उसमें हम गाजर मिर्ची को डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें चुकंदर भी डाल सकते हैं। और एक साइड मैंने एक और पानी बनाया है जिसमें मैंने आधा चम्मच सिरका, चीनी, नमक डालकर उसे भी अच्छी तरह से उबाल लिया है और उसे ठंडा होने देंगे। फिर ये उबला हुआ वेजिटेबल इसमें डालकर इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अब बना लेते हैं लाल चटनी।
लाल चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चार पाँच कलियाँ लहसुन की, थोड़ी सी तीखी वाली लाल मिर्च और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। और उसी के साथ मैंने इसमें ऐड किया है काली मिर्च, चीनी, नमक, एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच ऑलिव ऑयल और एक चम्मच सिरका। उसी के साथ इसमें ऐड किया है जीरा पाउडर और काला नमक। अब हम इसका एक महीन सा पेस्ट बना लेंगे। तो इन सारी सामग्रियों को मिलाकर हमारा रेड सॉस भी बनकर तैयार है। अब पनीर को मैरिनेट कर लेते हैं। तो पनीर को मैरिनेट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप गाढ़ी दही ली है, एक चम्मच लहसुन, इसमें मैंने अब डाला है काली मिर्च, जीरा पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। इन सबको डालकर हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इस बैटर में हमें हल्दी ऐड नहीं करना है। और फिर मैंने इसमें डाला है स्वादानुसार नमक, काला नमक, चीनी और दो चम्मच ऑलिव ऑयल। इसमें सरसों तेल का भी यूज हम नहीं करेंगे। अब इन सबको हम अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स। तो मैरिनेशन बनकर तैयार है। अब हम पनीर को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। अब सारे पनीर को इस मैरिनेशन में डाल देंगे और आधा घंटा रेस्ट के लिए इसे छोड़ देंगे। अब गैस पे चढ़ाएंगे एक पैन और उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑलिव ऑयल और उसमें सारे पनीर को डालकर हमें अच्छी तरह से सेक लेना है। तो जब सिक जाएगा तब हम इसको ना एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और फिर इसके छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो यहाँ मैंने सारे पनीर को पैन में डाल दिया है और इसे बहुत ही क्रिस्पी होने तक उलट-पुलट कर हमें सेक लेना है। तो इस तरह से हमारा पनीर भी सिक कर तैयार है। अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिए हैं और इसका छोटा-छोटा टुकड़ा कर दिए हैं। तो इस तरह से जब हम Shawarma बनाएंगे तो उसमें बिल्कुल मार्केट जैसा पनीर देखने में लगेगा। अब हम पिट्टा ब्रेड बना लेते हैं। तो पिट्टा ब्रेड बनाने के लिए यहाँ पर आटा जो है वो भी मेरा तैयार है। अब मैंने इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें इसके छोटे-छोटे रोटी बना लेने हैं पतले-पतले से, और फिर हम इसके आगे का प्रोसेस करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आटा को हमें किस तरह से, इस तरह से अगर आप इसको फोल्ड करिएगा तो रोटी जो है वो बिल्कुल फूले-फूले बनकर तैयार होंगे। तो I hope आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लग रही होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। और आप रोटी की थिकनेस देख सकते हैं, रोटी ना ज़्यादा मोटी है और ना ही ज़्यादा पतली है। तो इस तरह से हम अगर रोटी को बनाएंगे तो ये बहुत ही फूले फूले और सॉफ्ट रोटी बनकर तैयार होंगे। और मैंने इस तरह से एक छोलनी की सहायता से रोटी के चारों तरफ इस तरह से प्रेस कर दिया है ताकि रोटी का किनारा जो है वो भी बहुत ही अच्छी तरह से सिक जाए।
अब एक बार मैंने इसे तवे पे फुला लिया है। अब इसे हम गैस पे फिर से फुला लेंगे और आप इस तरह से देख सकते हैं कि रोटी जो है वो कितने फूले फूले बनकर तैयार हुए हैं। तो अब रो, सारी रोटियों को क्या करना है कि एक मलमल के कपड़ा में इस तरह से ढक कर रख देना है ताकि रोटी जो है वो ज़्यादा समय तक सॉफ्ट रहे। और इस तरह से हमें इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। और आप देख सकते हैं कि अब हमारी सारी सामग्री Shawarma बनने के लिए तैयार है। तो ये देखने में ही इतने टेम्पटिंग लग रहे हैं, तो सोचिए खाने में ये कितना अच्छा लगेगा। अब हम इसका रैप बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने ब्रेड को रखा है, उसके ऊपर मैंने रेड सॉस लगाया है, फिर उसके बाद मैंने इसके ऊपर वाइट सॉस लगाया है। वाइट सॉस के ऊपर मैंने हमस डाला है। तो हमस बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन ये वेज रेसिपी है इसलिए मैंने हमस लगाया है। इससे ना जो Shawarma है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो एक बार मेरे कहने पर आप लोग इस तरह से Shawarma की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। फिर मैंने उसके ऊपर पत्ता गोभी डाला है, फिर जो हमने अचार बनाकर तैयार किया है गाजर और मिर्ची का, उसको डाला है। और फिर से इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा सारे सॉसेस को डाले हैं, पनीर को डाले हैं और हमारा टेस्टी सा रैप बनकर तैयार हो गया है। तो आप लोग भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइए और मेरे बच्चों को और मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आए हैं। तो बनाइए, खाइए और मुस्कुराइए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।